सूपर बात बच्चों आज हम करेंगे अध्याय नंबर एकी दो रही जो हमारे यूटी टेस्ट में आने वाले हैं सबसे पहले भासा की परिभासा लीपी की परिभासा और व्याकरण की परिभासा इनके बारे में हम जानेंगे की भासा की परिभासा दे गई हो और लास्ट में पूच लिया जाए उप्सन में की इसे भासा कहते हैं लीपी कहते हैं या व्याकरण कहते हैं उसी तरह से लीपीगी हो सकता है, परिवासा हो, और डैस में छोड़ दिया जाएगा, इसे क्या कहते हैं, ओप्सन में ये सारे दे दिये जाएंगी, तो इसकी परिवासा आपको याद करनी है, आगे भासा के कितने रूप होते हैं, मोखिक लिखित, ये भी पुछा जा सकता ह कितने होते हैं, तो संख्या में दो, और एक का नाम दे दे और दूसरा पुछा जाए, तो भी आपको पता करना है, मोखिक लिखित वासा की परिवासा हो सकती है, और फिर लास भी पुछा जा सकता है, कि इस वासा को खालिस्तान कहते हैं, मोखिक लिखित वासा, संप्रक ल परिवासा या कोई और अन्य भासा दे दी जाए यही इस तरह के भी कुशन बन सकते हैं आगे हैं भासा की काई परसन ये भी बन सकता है कि भासा की कितनी काई होती हैं तो आप काउंट करके पहले से तयार रखे कितनी होती हैं पांच होती हैं धावनी वांड शब्द पद और वके, इनकी भी परिवासा आपको याद करनी है, अभी मैंने बताया था कि भासा की परिवासा देकर और ओप्षन दे दिये जाएंगे कि इसे क्या कहते हैं, इसी तरह से धमनी की भी अकर परिवासा दे दी जाएं कि मुख से निकलने वाला परतेक, शावतंत्र, शावर, खालिस्तान या परज दमनी की जगह डैस मिलेगा आपको कहलाता है तो आप क्या भरेंगे दमनी, वान, शब, पादिय, वाके अगर आपको ये परिवासाइं याद हैं तो ही आप सही मर सकते हैं इसकी जगह जैसे ये रेड से बरखा, लाल रंग से बरखा है, इनकी जगह आपको डैस मिलेगा और आपको प्रैक्त मरना पड़ेगा बोली के बारे में भी इसी तरह से परसन बनेंगे और लास्ट में डैस इस तरह से छोड़ दिया जाएगा और आपको फिलिप करना है इन में से कोई भी एक भासा दे दी जाएगी और उसमें से पूछा जाएगा कि ये कहां पर बोली जाती है या कौन सी भासा है भासा और बोली में अंतर वाले का उप्षन नहीं बन पाएगा आगे हैं लीपी हाँ लीपी में पूरा कोशन बनेगा हमारा किस तरह से बनेगा एक बार देखिए कि पंजाबी भासा की लीपी खालिस्तान है गुरुमु की देवनागरी रोमन या फारसी इस तरह से चार उप्षन दे दी जाएंगे और उनमें से आपको जो सही होगा उसको तिक करना है गुजराती के देवनागरी फ्रांसीसी की रोमन नैपाली की देवनागरी हिंदी की देवनागरी उर्दु की फारसी अंग्रेजी रोमन मराठी देवनागरी अर भी फारसी तिक ये सारी बासा हैं और लिपी आपको याद रखनी है इन में से कोई भी एक या दो लिपी आएंगी बासा आएंगी और उसकी लिपी आपको बतानी होगी उसे आगे है व्याकरण के विवाग व्याकरण के कितने विवाग होते हैं संख्या में भी पूछा जा सकता है और दो के उत्तर लिखे भी मिल सकते हैं तीसरा उप्षन में दिये जाएगा कि तीसरा इने में से कौन सा होगा इस तरह का भी पर्षन बन सकता है इसे आगे तोड़ा बुक वर्क देखें पर्षन नमबर एक है मुख से निकलने वाली परतेक शाउतंत्र आवाज खालिस्तान कहलाती है दावनी वार्ण पद क्या कहलाती है सयुत्र अमारा होगा पहला दावनी कहलाती है पत्रों पुस्तकों और समाचर पत्रों में खालिस्तान भासा का महत्तु है लिखित भासा का मोखी का या सांकेतिक भासा का तो कौन ची भासा का होगा लिखित भासा विस्म की परमुख वाषाओं में हिंदी को खलिस्तान प्राप्त है दस्वा, सात्वा, किसरा, to throw, सयुतर के हमारा, किसरा निमलिकित में से कुन सी एक वाषा नहीं है, बुंदेली, मैतिली, ॢोगरी, तो क्या नहीं है जी, तीसरा option हमारा सही है, डोगरी अगला है नीचे लिखे वाके के लिए एक शब्द लिखें धामनियों दवारा परकट की जाने वाली भासा क्या कहलाती है ओप्सन में दिये जाएंगे सभी भासाओं के नाम तो आपको बताना होगा मोकी भासा बासा के सुद्रूप एम परियों के बारे में बताने वाला सास्तर फिर डैस में सारे उप्सन दे दिये जाएंगे क्या कहलाता है व्याकरण वाके में परियुक्त सब्द क्या कहलाता है इसमें भी आपको उप्सन मिलेंगे तो आप सही उतर क्या वरेंगे बद कहलाता है बासा को लिखने के जिन क्या कहलाते हैं इसमें भी सारे उप्सन दे दिये जाएंगे आपको लिपी पर टिक करना होगा विचारों की अभी वक्त करने वाले सार्तक सब्दों का समू खालिस्तान कहलाता है इस तरह से भी मिल सकता है या समू के सामने को डैस लगाके भी छोड़ा जा सकता है तो से उतर क्या हो जाएगा हमारा वक्त के उप्यूक सब्दों दवरा लिक्स्तानों की पूर्ती करनी है बासा शब्द की उत्पति खालिस्तान सब्द से हुई है इसमें भासा होगा लेकिन ओप्सन में बहुत सारे और भी सब्द मिलेंगे आपको मोखिक भासा को खालिस्तान में आवद करके लिकित भासा बनाई जाती है तो क्या आएगा लिपी चिनों के दवरा भासा में व्याकरण के नियुमों का पूरा ध्यान रखा जाता है ये व्याकरण है हिंदी भासा का परतेक लिपी संकेत अपनी धवनी का ही परती निदिताव करता है व्याकरण का स्ताब्दी कथ है विचलेशन करन आगे ये हैं ये उप्सन में ऐसे कुछ भी नहीं है अपना वुपर्क तयार रखे बूरा और जो चैप्टर में जो जो मैंने परिवासाएं बताई है किस तना के उप्सन होंगे वो सारे चीजे आपको यादगरनी है और पंदरा के बाद या पंदरा या सोला से आपके यूटि स्टार्ट हो जाएंगे धन्यवाद